जैसा कि सभी स्टूडेंट को अभी पता है कि कोविड नाइन्टीन आने के कारण आपका सभी कोचिंग स्कूल बंद है, इस वजह से सभी स्टूडेंट का पढ़ाई थोड़ा सा लो जा चुका है। तो इस समय बात ये आता है कि कम समय में किस तरह से हम पढ़ाई करें, कौन सा Book पढ़ें जो हमारा मार्क्स सबसे ज़्यादा ला सकता है। तो इस video में हम आप लोग को यही बताने वाले हैं कि आपको कौन सा Book सबसे ज़्यादा पढ़ना चाहिए और कौन सा Book आपको फॉलो करना चाहिए जो आपको सबसे ज़्यादा Board Exam में मार्क्स ला सकता है। तो video को अंत तक जरूर देखिएगा, एक भी स्किप मत करिएगा, सारा पॉइंट आप लोग समझिए। वीडियो के अंत में हम ये भी बताएंगे कि आपको कौन सा सबसे ज़्यादा चैप्टर को पढ़ना चाहिए, कौन सा चैप्टर आपको सबसे ज़्यादा मार्क्स लाएगा और कौन और किस तरह से आपको तैयारी करना चाहिए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तब आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। जैसा कि आप लोग को पता है कि रजिस्ट्रेशन तो हो रहा है तो एग्जाम तो होने वाला है ही, ठीक है, वो तो होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला बात ये आता है कि आपके पास नॉर्मल Book कौन कौन सा होगा। नॉर्मली Book आपके पास Board Exam के लिए के सी सिन्हा होगा, आर डी शर्मा होगा, आर एस अग्रवाल होगा या तो लालजी प्रसाद होगा। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो होता है एनसीईआरटी, ठीक है, सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट आपका जो होता है एनसीईआरटी Book होता है। एनसीईआरटी जो Book है बाबू वो आपका जेईई मेन अधिकतर एग्जाम उसको कवर करता है, तो Board Exam भी बहुत ही इस पर डिपेंडेंट रहता है। लेकिन बात आता है कि क्या आपका एनसीईआरटी मार्क्स को उठा सकता है, तो हम आप लोग को इसके जवाब में हम यही बताएंगे कि यस, आपका जो भी एनसीईआरटी अभी है, अभी फ़िलहाल अगर आपका एनसीईआरटी कंप्लीट हो जाता है तो बहुत ही बेहतर है आप लोगों के लिए और आपका मार्क्स बहुत ही बेहतर उठाएगा आपका एनसीईआरटी Book. अगर आप लोग एनसीईआरटी देखिए, हम इसलिए एनसीईआरटी को हम बोल रहे हैं कि अगर आपका इस समय पे अगर आपका एनसीईआरटी भी पूरा कंप्लीट हो जाता है तो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि एनसीईआरटी जो Book है इसमें लगभग जेईई मेन में भी क्वेश्चन आता है, इसको फॉलो करता है, मतलब लगभग बहुत ही बढ़िया कंसेप्ट देता है इसका एनसीईआरटी। एनसीईआरटी बहुत ही आपका बढ़िया कंसेप्ट देता है, इसलिए सभी एग्जाम इसको फॉलो करता है। हम लोग केसी सिन्हा हो गया, जैसे आप लोग को दिख रहा होगा ये केसी सिन्हा का Book है, ठीक है, केसी सिन्हा हो गया, और आपका जो है ये पूरा आपका केसी सिन्हा, देखिए ये दोनों सेकंड पार्ट है आपका, ठीक है। ये जो है आपका केसी सिन्हा जो इतना आपका मोटा रहता है, ठीक है, मतलब इतना जो है आप लोग को पढ़ना रहता है, ठीक है। लेकिन इसके लिए आपको साल भर का टाइम रहता है लगभग, इसमें सबसे ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करवाता है, ठीक है। आपका क्या करवाता है, सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करवाता है। लालजी प्रसाद हो गया या आर डी शर्मा हो गया, सब मोटा मोटा Book है, ठीक है। लेकिन ये देखिए ये आपका एनसीईआरटी Book है, ठीक है। एनसीईआरटी में सबसे ठोस क्वेश्चन रहता है।
सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है और सारा क्वेश्चन आपका ठोस होता है। ठोस कहने का मतलब ये होता है कि सारा एकदम सॉलिड क्वेश्चन रहता है, कंसेप्ट वाइज रहता है, इस पे ज़्यादा आपका प्रैक्टिस नहीं करवाता है। मतलब एक क्वेश्चन दे दिया, इससे हज़ार क्वेश्चन आपका दस क्वेश्चन नहीं मिल सकता है, ठीक है। लेकिन केसी सिन्हा, लेकिन और अदर Book जो होता है क्या करता है, इसको मोटा इसलिए कर देता है क्योंकि एक क्वेश्चन एक कंसेप्ट पे दस क्वेश्चन उस पर डाल देता है, पाँच क्वेश्चन डालता है, इस तरह से, ठीक है। तो इस समय पे आप लोगों को केसी सिन्हा और जितना भी मोटा मोटा आपके पास Book है उसको अभी एकदम हटा दीजिए। आपका जो एनसीईआरटी Book है उस पर आप लोग ज़्यादा फोकस करिए। यही जो है आपका बोर्ड एग्जाम में अधिकतर जो है हम आप लोग को बताते हैं कि इस विषम परिस्थिति में आपका जितना भी क्वेश्चन होगा एनसीईआरटी से होगा और बहुत ही इजी क्वेश्चन इस बार आएगा मेरे हिसाब से। आप लोग को जैसा कि पता होगा कि जितना भी एक अभी कोचिंग स्कूल खुला नहीं है तो जितना भी बोर्ड एग्जाम सोचेगा कि स्टूडेंट को हम पास कर दें, ठीक है, तो उतना ही आपका इजी क्वेश्चन रहेगा और सबसे ज़्यादा फॉलो इसी को करेगा। कम से कम आपका एनसीईआरटी एकदम कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर आपका एनसीईआरटी कंप्लीट हो जाता है तब अगर आपको लगता है कि मेरे पास टाइम है, तब जाकर के आप लोग कोई दूसरा Book उठाइए, या तो केसी सिन्हा उठाइए या जो भी आपके पास अदर Book है कि एनसीईआरटी के अलावा, उसको आप फॉलो कर सकते हैं, उसको आप लोग बना सकते हैं। लेकिन तभी बनाइए जब आपका ये कंप्लीट हो जाए एनसीईआरटी, तब आपको बनाना है, ठीक है। अगर नहीं होता है कंप्लीट, अगर यही पे आप लोग खुश हैं तो भी बहुत बढ़िया है, ये भी कंप्लीट हो जाता है एनसीईआरटी तो भी आपका बहुत ही बढ़िया है। इससे भी आप लोग का 90 से 95% तक अगर बढ़िया से आप लोग पढ़ेंगे तो ज़रूर आएगा, ठीक है। तो पहला बात का हम जवाब ये दे दिए कि आप लोग को क्या करना है, सबसे ज़्यादा फोकस अभी एनसीईआरटी पे करना है, क्योंकि एनसीईआरटी ही Book फॉलो होगा बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। और हर साल होता भी है, अब तो और भी होगा, तो आप लोग को कंप्लीट एकदम कर लेना है एनसीईआरटी को। और हम ये भी मानते हैं कि अगर आप लोग बढ़िया से पढ़िएगा तो जैसा ऐसा नहीं है कि अगर आप लोग कंसेप्ट पढ़ लिए, ठीक है, मान लेते हैं इनवर्स का आप लोग कंसेप्ट पढ़ लिए या इंटीग्रेशन का कंसेप्ट पढ़ लिए, तो ऐसा थोड़े नहीं कि साइन का इंटीग्रेशन अदर Book में माइनस कॉस नहीं होता है, कुछ अलग हो जाएगा, ऐसा तो नहीं ना है, कुछ नहीं है यार। यहाँ पे हम लोग को कंसेप्ट पकड़ना है, ठीक है। अगर आपका कंसेप्ट बढ़िया पढ़ लिए तो कोई भी कहीं से भी सवाल आएगा बन जाएगा, ठीक है। लेकिन बात होता है प्रैक्टिस का, ठीक है। अगर आपके पास टाइम होता है तो अदर Book बना सकते हैं, वरना एनसीईआरटी सबसे बेस्ट है आप लोग के लिए अभी, ठीक है। सबसे ज़्यादा मार्क्स उठाने वाला कौन सा चैप्टर है आपका? इंटीग्रल है, जो आपको पता होगा इंटीग्रल सबसे बड़ा चैप्टर होता है, ठीक है। इसमें डिफिनिट इनडिफिनिट आ जाएगा आपका, क्या आ जाएगा, एरिया आ जाएगा, ठीक है। बाद आपको डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ना है। डिफरेंशियल इक्वेशन भी जो होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये भी आपका बहुत ही बढ़िया, कम से कम पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है। ऐसे तो सभी एग्जाम में चैप्टर आपका सब सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, लेकिन आप लोग याद रखिएगा कि आपका कैलकुलस से ही सिर्फ चौवालीस नंबर का आता है, तो आप लोग को कैलकुलस पे सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। इंटीग्रेशन, डिफ्रेंशिएशन, डिफरेंशियल इक्वेशन, continuity, differentiability, ये सारा चीज़ जो आता है आपका किस में आता है, कैलकुलस में आता है। तो बहुत ही बढ़िया से आप लोग कैलकुलस पढ़िएगा क्योंकि सबसे ज़्यादा मार्क्स आपका कैलकुलस से ही आता है। तो एनसीईआरटी विषम परिस्थिति में अभी बहुत बेस्ट है। अगर आपका एनसीईआरटी सोचिए कि आपका एनसीईआरटी एकदम कंप्लीट हो जाए और आपको सबसे ज़्यादा कैलकुलस पे जरूर ध्यान देना है। ऐसे तो सभी चैप्टर इंपॉर्टेंट है, जैसा कि आप लोग को स्क्रीन पर सारा इंपॉर्टेंट चैप्टर दिख रहा होगा, तो जितना भी स्क्रीन पे आपका चैप्टर आ रहा है उसको आपको सबसे ज़्यादा फॉलो करना है और सभी चैप्टर इंपॉर्टेंट होता है, सब पे आपको ध्यान देना है। तो I hope आप लोग को ये सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आप लोग को इस तरह का वीडियो कभी भी मिस ना हो। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आप लोग को एनसीईआरटी में कोई प्रॉब्लम हो रहा होगा, कहीं चैप्टर से कोई चैप्टर से आप लोग को सॉल्यूशन चाहिए तो ज़रूर बताइएगा, हम उसका स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन आप लोग को करके भेज देंगे, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए। तो चलिए।